हाय एवरीवन सो करते हैं अपने रूटीन की शुरुआत। सो यहाँ पे हम Pigmentation Challenge कर रहे हैं। तो गाइज शाम को टाइम ऐसे बादाम भिगा देती हूँ, अखरोट भिगा देती हूँ, अंजीर भिगा देती हूँ। तो जो चीज़ भिगाने वाली होती है वो रात को भिगा के रख देती हूँ ताकि मैं सुबह इनको खा सकूँ। वो आपकी मर्जी, आप भिगो के खाएँ और पीनट भी चाहे आप शाम को खाएँ चाहे सुबह खाएँ, और कुछ पीनट जितनी खानी होती है उतनी क्वांटिटी भिगा देती हूँ। आप रोस्ट करके भी खा सकते हैं। गाइस ऐसे भिगाने से क्या होता है, इसके अंदर जो आपको एसिडिटी नहीं होगी कभी भी, आप और ये आपको हेल्दी रखेगा। सो गाइस गई थी आज वॉक करने मॉर्निंग में, तो थोड़ा वॉक करके आई, खूब सारी वॉक करी। वॉक करने के आने के बाद तो मॉर्निंग में गए थे हम लोग, अर्ली मॉर्निंग वॉक करने के लिए, खूब इंजॉय किया। वॉक करना बहुत अच्छा है, मैंने बोला जैसे कि आप वॉक भी कर सकते हैं, एक्सरसाइज जो भी करना है, बस फिजिकल एक्टिविटी यानी खूब पसीना निकलना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी सुबह की। तो दो ग्लास पानी मैं पी चुकी थी, जैसे कि पानी पीने के बाद मैं करती हूँ योगा। पानी पीने के एकदम जस्ट बाद नहीं करती हूँ, वो अर्ली मॉर्निंग उठते ही पहले पानी पी लेती हूँ, फिर फ्रेश वगैरह होकर नाश्ता वगैरह टिफिन वगैरह जो भी बनाना होता है वो सब काम फिनिश करके फिर मैं अपना रूटीन शुरू करती हूँ। तो रूटीन स्टार्ट होता है मेरा योगा के साथ, एक्सरसाइज के साथ। तो चलिए तो अब कर लेते हैं योगा एक्सरसाइज। तो गाइज आपको एक घंटा कम से कम देना ही देना है, बहुत जरूरी है फिजिकल एक्टिविटी। तभी जो आप लोग खा रहे हैं ना, जो वो तभी आपकी बॉडी में लगेगा जब आप प्रॉपर एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। तो खूब अच्छे से फिजिकल एक्टिविटी करनी है, करनी है। तो चाहे आप योगा कीजिए, चाहे आप कोई जिम ज्वाइन कीजिए, चाहे आप एरोबिक्स कीजिए, चाहे डांस कीजिए, जो भी आपको पसंद है वो कीजिए, पर फिजिकल एक्टिविटी होनी चाहिए। फिजिकल एक्टिविटी से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे कि आपके स्किन में जो है ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है, तो पिगमेंटेशन भी जाती है और आपको एसिडिटी नहीं होती। जब आपका पेट अच्छा होता है ना दोस्तों, पेट से सब कुछ है। अगर आपका पेट सही है ना तो पूरा शरीर आपका सही है। अगर पेट आपका खराब होता है तो आपको बहुत प्रॉब्लम होती है। स्किन आप देख ही सकते हैं, पिगमेंटेशन आने का मतलब ही ये है कि आपकी बॉडी में प्रॉपर तरीके से डाइजेशन सही नहीं है, गैसेज हैं, एनीमिक है, हार्मोन्स डिसबैलेंस है। तो ये जो फिजिकल एक्टिविटी आपको बता रही हूँ ना गाइस, इससे आपका पूरा ओवरऑल जो भी अप डाउन होगा ना वो ठीक हो जाएगा। आपके अच्छे हार्मोन सक्रिय होंगे, आपको अच्छा फील होगा। जब सुबह सुबह आप एक घंटा वर्जिश कर लेते हैं तो होल डे आप स्ट्रेसलेस रहते हैं, खुशी देता है आपको, और आपकी जो बॉडी का स्टेमिना बढ़ता है, आपकी जो स्ट्रेचिंग होती है। तो योगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो गाइस पिगमेंटेशन जाएगी, बस थोड़ा सी मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत वो आपको ही करनी है। प्राणायाम बहुत अच्छे से करना है, अनुलोम विलोम और कपाल भारती। गाइस प्राणायाम से बहुत अच्छे रिजल्ट है। जब आप अनुलोम विलोम करते हैं ना तो ऑक्सीजन का स्तर बढ़ता है, आपके लंग्स मजबूत होते हैं, आपकी स्किन पे ग्लो होता है। तो जितना आप कम से कम 10-10 मिनट आप कपाल भारती, 10 मिनट अनुलोम विलोम, ओम का उच्चारण, भ्रामरी, ये सब जरूर कीजिए। ये बेसिक है, तो आप 15 से 20 मिनट खाली इसको जरूर दीजिए। मैंने पहले भी बताया है, चाहे आप कहीं भी जाते हो, चाहे आप जिम भी जाते हो, पर ये प्राणायाम जो ये है कपाल भारती वगैरह, ये जरूर करने हैं आपको अच्छे से, तो इससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
तो खूब अच्छे से इसको करना है। तो सारी योगा को अच्छे से कीजिए, रूटीन प्रॉपर बनाइए, फ़िज़िकल एक्टिविटी जितना अच्छा करेंगे उतने आपको चेहरे पे ग्लो आएगा, पिगमेंटेशन जाएगी और जो भी आप फ़ूड ले रहे हैं वो प्रॉपर डाइजेस्ट होना भी ज़रूरी है, तो प्रॉपर डाइजेस्ट होगा। एक नेचुरल डाइट से गाइज आप अपनी पिगमेंटेशन को 100 परसेंट ठीक कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप, मैं पीती हूँ नारियल पानी, अगर आपके पास अवेलेबल है तो ठीक है, तो मैं ऐसे रोड साइड जाती हूँ तो वहाँ मुझे मिल जाते हैं ईजिली। आपके वहाँ पे ईजिली नहीं मिलता तो आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद गाइज मैंने बनाया था ये पराठा। ये पराठा मैंने आपको बताया भी है, सोयाबीन का है, दाल का, तो ये काफ़ी हेल्दी होता है, प्रोटीन से फुलफिल होता है, ये मेरा अक्सर बनता है। फिर खूब सारे मैंने फ्रूट्स खाए, जैसे कि मैंने बताया कोई भी दो सीजनल फ्रूट जो भी आपके घर में अवेलेबल हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आपको यही चीज़ खानी है। तो आज का वाटरमेलन बहुत अच्छे आ रहे हैं, तो खूब सारा वाटरमेलन खाया। सलाद, इतना सारा आपको सलाद खाना ही खाना है, खाने से आधे घंटे पहले सलाद खाना है, जो भी काकड़ी जो भी आपको पसंद है कच्चा खा सकते हो वो खाना है। और ये भी मैंने खाया था ऑरेंज, और बाद में खीरा मैं इस तरह से रख लेती हूँ। तो फिर इसके बाद लंच में जो भी खाना है बस दही खानी है, और अगर आपके पास दही के साथ साथ आपको प्रोटीन के साथ दाल अगर हो तो और अच्छा है। शाम के टाइम थोड़ा स्प्राउट्स, एक मुट्ठी तो आप फिक्स ही कर लीजिए, डेली वन मुट्ठी स्प्राउट्स तो खाना ही खाना है, बहुत ज्यादा नहीं, वन मुट्ठी इनफ है आप डेली खा लेते हैं, क्योंकि लंच में दाल भी लेंगे आप तो उससे प्रोटीन की इनफ हो जाता है। फिर शाम को बनाया था, रात को डिनर में दूध पिया था, वो मैंने शूट नहीं किया था। फिर शाम के टाइम बनाया था मैंने चिल्ले और ये एग भुजी थी, चिल्ले बनाए थे मूंग की दाल और, और ओट्स के, तो ये काफी हेल्दी हो गया था। और अंडा तो प्रॉपर प्रोटीन ही हो जाता है, बी ट्वेल्व वगैरह सभी इसके अंदर हो जाता है।